दोस्तों, पंचम पब्लिशर द्वारा हिंदी मीडियम स्टूडेंट्स के लिए ई बुक यानी pdf notes तैयार किए गए हैं, जो कि आपके आने वाले सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम जैसे SSC, bank, railway, PSC, police, teacher exam के लिए काफ़ी यूजफुल रहेगा। दोस्तों, इस नोट्स में खास विशेषता यह है कि इसमें आपको one liner question, general science के, जनरल अवेयरनेस के, करेन्ट अफेयर्स के मिल जाएंगे। साथ ही साथ दोस्तों आपको इसमें 10 प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे जिससे आप सॉल्व कर सकते हैं। और हमारे Online Study Point सब्सक्राइबर के लिए 50% ऑफ चल रहा है, मात्र ₹25 की बुक है। इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको लिंक मिल जाएगा, उस लिंक क्लिक करके आप परचेज कर सकते हैं। किसी भी प्रकार की क्वेरी के लिए इस नंबर पर आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। अपने जीवन में चमत्कार होने का इंतजार मत करो, प्रयास करो और खुद एक चमत्कार बन जाओ। Good morning friends, welcome to Online Study Point. दोस्तों आज है 13 जनवरी और स्टार्ट करते हैं आज करेन्ट अफेयर्स। उससे पहले दोस्तों चैनल को Subscribe नहीं किया, चैनल को Subscribe करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें ताकि आपको डेली मॉर्निंग में करेन्ट अफेयर्स वीडियोस मिलता रहे। दोस्तों अगर ये वीडियो आपको हेल्पफुल लगे तो इस वीडियो के लिए प्लीज़ लाइक करके मोटिवेट जरूर करें। इस वीडियो को जितना ज़्यादा हो सके शेयर जरूर करें सभी दोस्तों के साथ जो भी तैयारी करें ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। और एक एक क्वेश्चन बहुत महत्वपूर्ण है दोस्तों, इसलिए आप वीडियो को आखिरी तक जरूर देखा करें। चलिए तो फिर फटाफट स्टार्ट करते हैं। आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय युवा दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों नेशनल यूथ डे मनाया जाता है ये 12 जनवरी को, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, देखिए दोस्तों यह दिन जो है स्वामी विवेकानंद जी के जन्मदिन को चिन्हित करने के लिए मनाया जाता है। ठीक है दोस्तों, स्वामी विवेकानंद जी का जन्म कब हुआ था? 12 जनवरी अठारह में, ठीक है, 1863 में हुआ था तब से। तो आपको बता दें कि इस दिन का उद्देश्य जो है स्वामी विवेकानंद जी के विचारों और आदर्शों को प्रचार करना और एक समाज सुधारक, दार्शनिक और विचारक थे। और दोस्तों भारत सरकार जो सबसे पहले अठारह सौ चौरासी, सॉरी, उन्नीस सौ चौरासी में स्वामी विवेकानंद के जन्मदिन को राष्ट्रीय युवा दिवस के रूप में मनाने की घोषणा की थी। ठीक है, तो पहली बार 1984 में मनाने की घोषणा की गई थी इंडिया गवर्नमेंट द्वारा, तो ये आप याद रखिएगा। राष्ट्रीय युवा दिवस नेशनल यूथ डे कब मनाया जाता है? 12 जनवरी को। दोस्तों एक क्वेश्चन बनता है, रामकृष्ण मिशन की स्थापना किसने की थी? तो रामकृष्ण मिशन की स्थापना की थी स्वामी विवेकानंद जी ने अठारह सौ संतानवे में। ठीक है, आपको डेट भी ईयर भी याद रखना है, अठारह सौ संतानवे में की थी। ठीक है, तो इतने आप ये फैक्ट याद रखिएगा, अक्सर पूछा आता है। तो राष्ट्रीय युवा दिवस 12 जनवरी को। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट। सुषमा स्वराज जी 12 जनवरी को प्रथम भारत मध्य एशिया वार्ता में भाग लेने के लिए किस देश की अपनी 2 दिवसीय यात्रा शुरू की है? इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा दोस्तों उज्बेकिस्तान। ठीक है, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों विदेश मंत्री सुषमा स्वराज जी 12 जनवरी को अपनी 2 दिवसीय यात्रा उज्बेकिस्तान में शुरू करेंगी। और वो दोस्तों आपको बता दें कि उज्बेकिस्तान के समरकंद में पहली भारत मध्य एशिया वार्ता में भाग पार्टिसिपेट लेंगी। ठीक है, और वह उज्बेकिस्तान के जो विदेश मंत्री हैं अब्दुल अजीज कमिलोव के साथ संवाद की सह अध्यक्षता करेंगी। और अफगानिस्तान के विदेश मंत्री एक विशेष आमंत्रित के रूप में वार्ता में भाग लेंगे। ठीक है, तो ये आपको याद रखना है। उज्बेकिस्तान की कैपिटल क्या है? ताशकंद है। ठीक है, ताशकंद है और यहाँ के पीएम है अब्दुल्ला अरिपोव। ठीक है, तो ये सुषमा स्वराज जी प्रथम भारत मध्य एशिया वार्ता में भाग लेने के लिए उज्बेकिस्तान के लिए 2 दिवसीय यात्रा इन्होंने शुरू कर दी है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों। यूएसए के उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में किसे नियुक्त किया गया है?
तो यूएसए के उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार के रूप में नियुक्त किया गया चार्ल्स कूपरमैन को, ठीक है, ऑप्शन बी, ठीक है, चार्ल्स कूपरमैन को। देखिए दोस्तों, अमेरिका के जो प्रेसिडेंट है डोनाल्ड ट्रंप जी ने 11 जनवरी को चार्ल्स कूपरमैन को उप राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार नियुक्त किया है। और आपको बता दें चार्ल्स कूपरमैन एक पूर्व बोइंग और लॉकहीड मार्टिन कार्यकारी हैं। उन्होंने दोस्तों रोनाल्ड रीगन के राष्ट्रपति अभियान में रक्षा और विदेश नीति सलाहकार के रूप में भी काम किया है, ठीक है। तो यूएसए के ऊपर राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार किसे नियुक्त किया गया है? चार्ल्स कूपरमैन को। अगला क्वेश्चन है, राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के महासचिव के रूप में किसे नियुक्त किया गया है? दोस्तों राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के महासचिव के रूप में नियुक्त किया गया है जयदीप गोविंद को, ठीक है, ऑप्शन सी। देखिए दोस्तों, भारत सरकार ने जयदीप गोविंद को 11 जनवरी को राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग का महासचिव नियुक्त किया है। और वो दोस्तों एमपी मध्य प्रदेश कैडर के उन्नीस सौ चौरासी बैच के आईएएस ऑफिसर हैं और वर्तमान में वह ग्रामीण विकास मंत्रालय में विशेष सचिव और वित्तीय सलाहकार भी हैं, ठीक है। तो आपको याद रखना है दोस्तों। आपको बता दें राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना कब हुई थी? 12 अक्टूबर उन्नीस सौ तिरानवे में, ठीक है, 12 अक्टूबर 1993 में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग की स्थापना हुई थी। इसका हेडक्वार्टर है न्यू दिल्ली में। राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के पहले अध्यक्ष कौन थे? रंगनाथ मिश्रा थे, ठीक है। और एच एल दत्तू जो है वर्तमान में राष्ट्रीय मानवाधिकार आयोग के चेयरमैन हैं, ठीक है। तो ये भी आपको लेटेस्ट याद रखना है। और महासचिव किसे नियुक्त किया गया है? जयदीप गोविंद को। तो ये आपको फैक्ट याद रखना है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में किस राज्य ने अमा घरे एलईडी योजना शुरू की है? तो ये शुरू की दोस्तों ओडिशा राज्य सरकार ने, ठीक है, ऑप्शन ए, ठीक है। देखिए दोस्तों ओडिशा गवर्नमेंट ने अमा घरे एलईडी योजना शुरू की है और इस योजना के तहत दोस्तों राज्य में लगभग पंचानवे लाख परिवारों को चार एलईडी बल्ब प्रत्येक निःशुल्क मिलेंगे, ठीक है। तो आपको याद रखना है। ओडिशा की बात करें तो ओडिशा के बारे में मैंने आपको कल ही बताया था, एक बार फिर से बता के रिवाइज आपका करा देता हूँ। ओडिशा कैपिटल भुवनेश्वर, गवर्नर है गणेशी लाल, सीएम है नवीन पटनायक। ओडिशा का जो प्राचीन नाम है कलिंग है। ओडिशा में दोस्तों भारत का सबसे लंबा बांध जो है हीराकुंड बांध ये स्थित है ओडिशा में। हीराकुंड बांध परियोजना ये महानदी पर स्थित है। यहाँ से क्वेश्चन बनता है, वो याद रखना है। साथ ही साथ खारे पानी की सबसे बड़ी तटीय झील जो चिल्का झील वो ओडिशा में स्थित है। और भारत का चावल अनुसंधान संस्थान कटक ओडिशा में स्थित है, ठीक है। सूर्य मंदिर कहाँ स्थित है? कोणार्क में। और लिंगेश्वर मंदिर जो है लिंग, लिंगराज मंदिर है भुवनेश्वर में। तो इतने पॉइंट फैक्ट आपको ओडिशा से रिलेटेड याद रखने अक्सर पूछे जाते हैं, ठीक है। तो किस राज्य ने अमा घर एलईडी योजना शुरू की? ओडिशा गवर्नमेंट ने। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं दोस्तों फटाफट। तीन दिवसीय बंगाल फिश फेस्ट 2019 का उद्घाटन किस शहर में किया गया? दोस्तों तीन दिवसीय बंगाल फिश फेस्ट 2019 का उद्घाटन किया गया कोलकाता में, ठीक है। पश्चिम बंगाल की कैपिटल कोलकाता में किया गया तीन दिवसीय ये। और यह उत्सव का आयोजन पश्चिम बंगाल के मत्स्य विभाग द्वारा किया जाता है। और इसका उत्सव का उद्देश्य क्या है दोस्तों? मत्स्य पालन के क्षेत्र में राज्य सरकार की उपलब्धि से जनता को अवगत कराना। और यह उत्सव उन नीतियों को प्रसिद्ध करने के लिए एक मंच प्रदान करता है जिन्होंने मछली उत्पादन में सुधार में मदद की है, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। चलिए और दोस्तों वीडियो अगर पसंद आए तो प्लीज़ लाइक करना बिल्कुल ना भूलें। इस वीडियो में टारगेट लाइक्स है आज का पंद्रह हज़ार लाइक्स तो फटाफट वीडियो लाइक करके मोटिवेट करें। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, व्यापार विकास और संबंधन संवर्धन परिषद की चौथी बैठक कहाँ शुरू हुई? तो इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा न्यू दिल्ली में, ठीक है, ऑप्शन ए। देखिए दोस्तों, व्यापार विकास और संवर्धन परिषद की चौथी बैठक नई दिल्ली में आयोजित की गई थी और इसकी अध्यक्षता केंद्रीय वाणिज्य और उद्योग और नागरिक उड्डयन मंत्री जो हैं सुरेश प्रभु ने की थी, ठीक है। और दोस्तों आपको बता दें कि भारत के निर्यात को बढ़ाने के लिए राज्यों और संघ राज्य क्षेत्रों को सक्रिय भागीदार बनाने हेतु एक रूपरेखा के निर्माण के लिए जुलाई 2015 में व्यापार विकास और संवर्धन परिषद का गठन किया गया था। कब किया गया था? जुलाई 2015 में इसका गठन किया गया, ठीक है। किस लिए? भारत के निर्यात को बढ़ाने के लिए राज्य और जो संघ राज्य क्षेत्र हैं वो सक्रिय भागीदार बनाने के लिए, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। भारत और किस देश के बीच एक समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी गई है? तो दिया गया दोस्तों जापान के बीच। देखिए दोस्तों, केंद्रीय मंत्रिमंडल ने 10 जनवरी को भारत और जापान के बीच एक समझौता ज्ञापन को मंजूरी दी है और यह समझौता ज्ञापन उन्नत मॉडल एकल खिड़की के विकास पर भारत और जापान के बीच सहयोग को बढ़ावा देगा और यह भारत में ईज ऑफ डूइंग बिजनेस को बढ़ावा देने के भारत के प्रयास को गति देगा, ठीक है। तो जापान के साथ हुआ है। हमारा नाइन्थ क्वेश्चन है दोस्तों, किसे भारतीय सेना के जनरल की मानद रैंक से सम्मानित किया गया? किया गया दोस्तों जनरल पूर्णचंद्र थापा को, ऑप्शन बी। देखिए दोस्तों, 12 जनवरी को राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी ने नेपाल के सेना प्रमुख जनरल पूर्णचंद्र थापा को भारतीय सेना के जनरल रैंक के मानद पद से सम्मानित किया है और भारत के लिए नेपाल के लंबे और मैत्रीपूर्ण सहयोग को बढ़ावा देने के लिए उनकी सैन्य प्रगति और योगदान के लिए उन्हें भारतीय सेना के जनरल की मानद रैंक से सम्मानित किया गया था, ठीक है। और वह सितंबर दो हज़ार अठारह में नेपाल सेना के प्रमुख बने थे। तो आपको याद रखना है, भारतीय सेना के जनरल की मानद रैंक से सम्मानित किया गया है जनरल पूर्णचंद्र थापा को, ठीक है। भारत के साथ लंबे और मैत्रीपूर्ण सहयोग को बढ़ावा देने के लिए सम्मानित किया गया। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं फटाफट। अगला क्वेश्चन है I C S I I C S I life time achievement पुरस्कार दो हज़ार उन्नीस से सम्मानित किया गया? आदि गोदरेज को, ठीक है, आदि गोदरेज। देखिए दोस्तों, उद्योगपति और गोदरेज समूह के जो चेयरमैन हैं आदि गोदरेज को translating excellence in corporate governance into reality के लिए I C S I life time achievement award से सम्मानित किया गया है। आई सी एस आई का ये क्या है ये? तो ये the institute of companies secretaries of India, ठीक है, the institute of company secretaries of India द्वारा इस पुरस्कार की स्थापना की गई थी, ठीक है। तो आप याद रखिएगा, उद्योगपति और गोदरेज समूह के जो चेयरमैन है आदि गोदरेज को सम्मानित किया गया है ये, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन देख लेते हैं। तो दोस्तों आप देख लेते हैं लास्ट वीडियो का आंसर मैंने क्वेश्चन क्या पूछा था, विश्व हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? दोस्तों विश्व हिंदी दिवस ये मनाया जाता है प्रतिवर्ष 10 जनवरी को। सभी स्टूडेंट ने राइट आंसर दिया था और काफ़ी डिटेल में लिखा था।
अब देख लेते हैं दोस्तों आज का सवाल का जिसका आंसर आपको फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखना है। आज का क्वेश्चन हमारा, भारत में मानव अंतरिक्ष उड़ान केंद्र कहाँ स्थापित किया जाएगा? काफ़ी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, यदि आप कल की वीडियो देखे हो तो आपको आंसर पता है तो फटाफट कमेंट बॉक्स में लिखिए, नहीं पता जस्ट यहाँ पे वीडियो प्ले होगा, आप जरूर देखें। डेली डेली मॉर्निंग में समय निकाल कर करेन्ट अफेयर्स वीडियो जरूर देखा करें, हर गवर्नमेंट एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। ठीक है दोस्तों, तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो के साथ। इसके अलावा दोस्तों आप हमारे सेकंड चैनल Digital Study को जरूर Subscribe कर लें। Digital Study का लिंक इस वीडियो को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा, तो वीडियो लाइक और शेयर करें। ठीक है दोस्तों, चलिए तो फिर दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए आप अपना ध्यान रखिए, स्वस्थ रहिए, व्यस्त रहिए, मस्त रहिए, पढ़ाई करते रहिए। ऑल द बेस्ट। जय हिंद, जय भारत।